दोस्तों सपने में चडिया देखना कैसा होता है? दोस्तों सपने में चडिया देखने के अलग-अलग अर्थ होते हैं कि आपने सपना कब देखा और चडिया को किस इस्थती में देखा? दोस्तो सपने में चडिया देखना बहुत शुब भी हो सकता है और बहुत अशुब भी हो सकता है जैसे अगर आप सपने में चडिया को अपने घर में देखती है कि वैं आपके घर में प्रवेश कर रही है अत्वा हुए आपके घर में फुदक रही है या आपके घर में अन्न के दाने खा रही है तो यह एक शुब स्वपन होता है इसका अर्थ है कि माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करने वाली है इसे माता लक्ष्मी का ही एक रूप माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न है और शीग्र ही आपके जीवन में चल रही आर्थिक समस्याइं समाप्त हो जाएंगे। चडिया मर गई है या आप सपने में मरी हुई चडिया को देखती है तो यह एक शुब संकेत नहीं होता है अपर तो यह एक अशुब संकेत होता है इसका आर्थ होता है कि आपके जीवन में शीग्र ही कोई ने कोई मुसीवत आने वाली है या कोई बहुत बड़ा खर्चा आन नहीं आ सकती है, वहीं दोस्तों, अगर आप सपने में देखती हैं, कि चडिया आपके किसी शरीर के हिस्से पर बैठ गई है, चाहे कंदे पर बैठी हो, सिर पर बैठी हो, हात पर बैठी हो, अगर सपने में आप चडिया को अपने शरीर पर बैठे हुए देखती हैं, तो यह एक शोब संकेत होता है इसका आर्थ होता है कि आपके उपर जो रन चला आ रहा है वह रिड़ सीगर ही समाप्त हो जाएगा, यानि कि आप रिड़ से मुक्ती पा जाएगे और आपको आपकी जो आर्थिक समस्याएं बेवी धीरे धीरे सही होने लगेंगे, किसी मित्र की सहाय तासे आप अपने जीवन में तरक्की करने लगेंगे दोस्तो चडिया की ये शंकेत आपको क्या कहते हैं करपिया हमें कमेंट में बताएं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो